So Hammer Lifestyle इस brand को आपने Shark Tank Season 1 में तो जरूर देखा होगा So recently ये brand उनकी बहुत सारे अच्छे अच्छे स्मार्टोज इस लाँच कर रहा है तो उनकी और एक स्मार्टोज रिसेंटली ही लाँच हुई है जो कहीं Hammer Fit Plus दोस्तो आज किस वीडियो में हम इसी स्मार्टोज को डीटेल में एकस्प्लोर करने वाले जानेंगे इसके फीचर कैस की प्राइज है और इससाथ ये स्मार्टोज आपको बाई करने चाहिए या फिर नहीं इसे के बारे में भी बात करेंगे पुस्टो फॉल बात करें इसमार्टोज के डीजैन की तो आपको प्राइस के सबसे ओरॉल ठीक ठाक डीजैन देखने मिलता है अब इसके डिस्पले की बात करें तो आपको 1.85 इंचेस का डिस्पले देखने मिलता है डिस्प्ले की कॉलिटी और ब्राइटनीस आपको ओरोल ठीक ठाक देखने मिलती है इससाथ ब्लिवदूत कॉलिंग का फीचर है और इस स्मार्टोज की बैट लाइफ के बात करें तो अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हैं तो 5-7 दिसके बैट लाइफ की बैट लाइफ देखने मिलती है अगर आप calling feature के साथ यूज़ करते हैं एक से दो दिन के असपास की दिखने मिलती है इसी साथ इस smart watch के अंदर आपको voice assistant का feature भी दिखने मिलता है healthy related आपको इतने सारे trackers दिखने मिलते है heart rate monitor है, SP2 है, sleep tracking है और interesting आपको female health tracking भी smart watch के अंदर दिखने मिलती है इसी साथ sports related आपको 100 से भी ज्यादा trackers दिखने मिलते है जो कि overall बहुत इच्छी बात है बहुत सारे type के smart features दिखने मिलते है जैसे कि smart notification, camera shutter button, weather information, find my phone इस type के बहुत सारे features दिखने मिलते है बहुत सारे type के watch faces दिखने मिलते है smart watch के app के अंदर आपको GPS का feature भी use करने को दिखने मिलता है और इसी साथ इस smart watch के box के अंदर आपको इतनी सारी चीज़े दिखने मिलती है अब इस smart watch के price के बात करें तो 2399s की launch price है और इस price के सबसे ये smart watch मुझे बिल्कुल भी value for money नहीं लगी तो मेरी suggestion रहेगी कि इस range में आपको BXP की बहुत सारी अच्छे अच्छे smart watch देखने मिल जाएगे जिसके अंदर आपको AMOLED डिस्प्ले देखने मिल जाएगा तो वो आप checkout कर सकते है और इसे साथ hammer इस brand की मुझे एक चीज़ इतने अच्छे नहीं लगती कि अच्छे